Transformer क्या होता है? एक डिवाइस होता है जिसको हम Alternating वोल्टेज या करंट को कम या ज़्यादा करने के लिए यूज़ करते हैं। Alternating वोल्टेज को बढ़ाना है या कम करना है तो उसके लिए जो डिवाइस हम यूज़ करेंगे उसका नाम क्या होता है? Transformer. Transformer में दो टाइप के transformer होते हैं। पहला होता है, पहला होगा जो वोल्टेज को बढ़ाएगा, उसको बोलते हैं स्टेप अप। अप मतलब वोल्टेज बढ़ाने वाला, ठीक है। तो दो टाइप के transformer होते हैं, एक को हम क्या बोलते हैं? स्टेप अप, और दूसरे का नाम क्या है? Step down. Step up transformer क्या करेगा? वोल्टेज को बढ़ाने का काम करेगा। स्टेप डाउन क्या करेगा? वोल्टेज को कम करने का काम करेगा। एक चीज याद रखनी है कि जो transformer है वो दो तरीके के होते हैं। पहला कौन सा है? स्टेप अप, जो वोल्टेज को बढ़ाएगा, और दूसरा कौन सा है? स्टेप डाउन, जो वोल्टेज को कम करेगा। अब किस प्रिंसिपल पे ये काम करेगा? तो इसका प्रिंसिपल होगा म्यूचुअल इंडक्शन। प्रिंसिपल क्या है इसका, ये भी याद रखना है, छोटा क्वेश्चन इसी पे आता है। प्रिंसिपल होगा म्यूचुअल इंडक्शन। म्यूचुअल इंडक्शन का मतलब ये होता है कि हम दो कॉइल्स को पास पास रखते हैं और एक कॉइल में फ्लो होने वाले करंट को चेंज करते हैं। उससे क्या होगा, उसके पास में रखी दूसरी कॉइल के अंदर एक ईएमएफ या करंट प्रोड्यूस होगा, ठीक है। इस फिनोमेना के ऊपर ये डिवाइस काम करता है। फिर यहाँ पे देखो, हमने बोला कि स्टेप अप transformer वोल्टेज को बढ़ा देता है, दस वोल्ट को पचास वोल्ट कर देगा, दस वोल्ट को हज़ार वोल्ट भी कर सकता है। तो ये कोई मैजिकल डिवाइस है क्या? मतलब इसमें कुछ ऐसा फ़ायदा हो रहा है क्या अपन को? तो यहाँ पे वोल्टेज तो बढ़ा देता है ये, लेकिन साइमल्टेनियसली करंट को कम भी कर देगा। दोनों काम एक साथ करता है ये। देखो इलेक्ट्रिकल पावर का फॉर्मूला आपको पता होगा, इलेक्ट्रिकल पावर का फॉर्मूला होता है वोल्टेज इनटू करंट। तो ये कोई मैजिकल डिवाइस नहीं है ऐसा कि इसने कोई जादू कर दिया, कम वोल्टेज को जादू से इसने मतलब बढ़ा दिया, ऐसा नहीं है। ये क्या करेगा, वोल्टेज को बढ़ाएगा और करंट को कम कर देगा। तो उसकी वजह से क्या होगा कि इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो उतना का उतना रहेगा। जितनी इलेक्ट्रिकल पावर हम transformer को इनपुट में देंगे, अगर ये आइडियल transformer है, ये सपोज करो एक transformer है, तो उसको जितना इनपुट दिया जाएगा, अगर ये आइडियल transformer है तो उतना ही आपको आउटपुट मिलेगा। मतलब ऐसा कभी नहीं होता कि इनपुट कम दे और आउटपुट ज़्यादा मिले, पॉसिबल ही नहीं है। तो इनपुट जो दिया उससे ज़्यादा आउटपुट आपको कभी नहीं मिलेगा। इनपुट पावर है मान लो पी आई, आउटपुट पावर है मतलब पी ओ, मान लेते हैं ऐसा। तो इनपुट पावर और आउटपुट पावर अगर ये आइडियल transformer है तो इक्वल होंगे, अगर ये आइडियल transformer नहीं है तो क्या होगा, आउटपुट पावर हमेशा इनपुट से थोड़ी कम ही होगी, क्योंकि इसमें कुछ लॉस भी होंगे हीट की फॉर्म में या अदर फॉर्म्स में, और उसकी वजह से क्या होगा, जितनी इलेक्ट्रिकल पावर इसको दी जाती है उसका कम ही कुछ लॉस होके जो बचा हुआ पार्ट है वही आपको आउटपुट में मिलेगा। जैसे मान लो टेन परसेंट एनर्जी का या पावर का लॉस हो गया तो हंड्रेड वाट अगर इसको पावर इनपुट में दी है तो 90 वाट ही आपको आउटपुट में मिलेगी। 10 वाट कहाँ चली गई? हीट या अदर लॉसेस की फॉर्म में लॉस लॉस्ट हो गई, मतलब वो आपको एनर्जी वापस नहीं मिलेगी। तो आइडियल कंडीशन में हम बोल सकते हैं कि इनपुट पावर आउटपुट पावर बराबर है। मतलब इनपुट पावर अगर मैं इनपुट साइड के लिए वी आई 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 लिखूँ और आउटपुट साइड के लिए क्या लिखूँ, V output into I output, ठीक है। ओ का मतलब आउटपुट, आई का मतलब इनपुट। तो यहाँ पे आप क्या देखोगे, V I upon V O या V O upon V I, एक ही बात है। ये इक्वल होगा V O upon V I किसके बराबर होगा, आई आई अपॉन आई ओ। मतलब क्या है, वी ओ और आई ओ ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होने का मतलब ये है कि अगर वोल्टेज को ये transformer इंक्रीज कर रहा है तो साइमल्टेनियसली करंट को डिक्रीज कर रहा होगा। करंट अगर डिक्रीज होगा तो जैसे मान लो वोल्टेज को टेन टाइम्स बढ़ाया तो करंट को टेन टाइम्स कम कर देगा, तो मल्टीप्लिकेशन दोनों का उतना का उतना आ जाएगा जितना पहले था, है ना। स्टेप डाउन transformer वोल्टेज को घटाएगा तो करंट को बढ़ा देगा। अब अगर आपको पूछा जाए कि ऐसा कौन सा transformer है जो करंट को इंक्रीज करता है, Alternating करंट को इंक्रीज करता है, कौन सा होगा वो? हम्म, स्टेप डाउन। वोल्टेज के अकॉर्डिंग देखोगे तब तो स्टेप अप transformer वो transformer होता है जो वोल्टेज को बढ़ाता है, है ना। नाम हमने वोल्टेज के अकॉर्डिंग रखे हुए हैं, लेकिन मैंने पूछा क्या है कि वो कौन सा transformer है जो करंट को बढ़ाएगा, तो करंट को बढ़ाने वाला कौन सा होगा? स्टेप डाउन, क्योंकि इसमें वोल्टेज कम होता है और करंट बढ़ता है। समझ रहे हो बात? तो नाम इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि कौन सा क्या करता है। स्टेप अप transformer वोल्टेज को बढ़ाएगा, करंट को कम कर देगा। स्टेप डाउन transformer वोल्टेज को घटाएगा, करंट को इंक्रीज कर देगा। तो अगली क्लास में मैं इसको डिटेल में बताऊंगा आपको, आज तो अपन नहीं पढ़ पाएंगे। इसका एक तो प्रिंसिपल याद करना है, इस पे एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, वो आपको याद रखना है कि क्या हम डीसी को भी एक transformer यूज करके कम या ज़्यादा कर सकते हैं। डीसी वोल्टेज या डीसी करंट को क्या एक transformer को यूज करके क्या अप या डाउन किया जा सकता है, कम या ज़्यादा कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते बताओ? किस प्रिंसिपल पे काम करता है ये? Mutual induction. इसमें दो कॉइल्स होंगी, पास पास रखी जाएंगी, एक कॉइल में फ्लो होने वाला करंट चेंज होगा जिसकी वजह से दूसरी कॉइल में जो उसके पास में रखी गई है उसमें ईएमएफ या करंट इंड्यूस होगा। तो आप सोच के बताओ कि अगर मैं डीसी करंट अगर किसी कॉइल को देता हूं तो उससे एक कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, और कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा तो म्यूचुअल इंडक्शन वाली फिनोमिना होगी नहीं। म्यूचुअल इंडक्शन कब होता है? जब एक कॉइल में फ्लो होने वाले करंट के चेंज होने से उसका मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है और वो मैग्नेटिक फील्ड पास में रखी दूसरी कॉइल से पास होता है और उस कॉइल के अंदर एक ईएमएफ या करंट इंड्यूस हो जाता है। तो ये म्यूचुअल इंडक्शन वाली फिनोमिना डीसी के केस में नहीं होगी। तो transformer डीसी को कन्वर्ट करने के लिए यूज नहीं किया जा सकता, डीसी वोल्टेज को कम या ज़्यादा करने के लिए हम इसको यूज नहीं कर सकते। ये सिर्फ Alternating करंट के लिए फैसिलिटी है, उसी के ऊपर काम करेगा, ठीक है।
transformer का जो प्रिंसिपल है वो क्या है? हाँ, म्यूचुअल इंडक्शन। इसको हम बोलेंगे mutual induction. Mutual induction principle पे ये काम करेगा, ठीक है। अब इसके मेन पार्ट्स देखते हैं अपन, इसमें क्या-क्या चीज़ें लगी होंगी, क्या इसके मेन पार्ट्स होंगे। तो इसके अंदर सॉफ्ट आयरन की बनी हुई एक रेक्टेंगुलर कोर होती है। कोर इस स्ट्रक्चर को बोला जाता है और ये किसकी बनी होती है? सॉफ्ट आयरन की बनी हुई रहेगी, ठीक है। इस तरीके से सॉफ्ट आयरन की बनी हुई ये कोर होगी और ये जो कोर होती है ये प्लेटेड होती है। प्लेटेड का मतलब है पतली पतली अलग अलग प्लेट से मिला के हम इस स्ट्रक्चर को बनाते हैं। मतलब कि जैसे ये पतली पतली शीट्स होंगी, जितनी भी शीट्स है उन सबको हमने एक के ऊपर एक रखा और इस तरीके से क्या है ये एक स्ट्रक्चर बन गई और इसी को हम क्या बोलते हैं? कोर। इसका नाम क्या होता है? इसको कोर बोला जाता है। इसी के ऊपर वाइंडिंग्स करेंगे अपन, ठीक है। तो ये क्या है? प्लेटेड कोर होती है। इसको प्लेटेड करने का रीज़न ये है क्योंकि हम जो कॉइल्स इसमें यूज़ करेंगे उसको एसी सप्लाई देंगे, जिससे एक वेरिएबल करंट और वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, है ना। और वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड से क्या होगा? वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड से ये जो कोर है इससे पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स भी चेंज होगा और इसके अंदर खुद के अंदर ही एक करंट इंड्यूस होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो कोर है इसके अंदर जो करंट इंड्यूस होता है उसको हम बोलते हैं एडी करंट। तो उस एडी करंट को मिनिमाइज करने का तरीका होता है कि हम प्लेटेड कोर यूज़ करें। ये जो अलग-अलग प्लेट से मिला के बनाया ना इसको, इसका यूज़ क्या है? एडी करंट को रिड्यूस करना, ठीक है। इसके बारे में हम लास्ट में डिस्कस करेंगे डिटेल में कि कौन-कौन से इसमें लॉसेज होते हैं। अभी तो मैं स्ट्रक्चर के बारे में बता देता हूँ। हमने क्या किया, एक के ऊपर एक, एक इस तरीके से बहुत सारी प्लेट्स को रख के और ये स्ट्रक्चर बनाई। इसका नाम क्या रखा हमने? कोर। इसको हम बोलते हैं कोर। किसकी बनी होती है ये? Soft iron. Soft iron ही क्यों यूज़ किया इसका भी हम डिस्कशन करेंगे कि इसको यूज़ करने का रीज़न क्या है। इसके बाद में इसमें क्या होता है कि ये जो कोर है इसके ऊपर दो वाइंडिंग्स होती हैं, दो कॉइल को हम लपेटते हैं इसके ऊपर। पहली वाइंडिंग सपोज करो ये है, यहाँ पे एक वायर लिया और उसकी एक कॉइल यहाँ पे बना दी। तो ये जो फर्स्ट वाइंडिंग है जिसमें हम सप्लाई देंगे, इनपुट देंगे, इनपुट जिस कॉइल में दिया जाएगा उसको हम बोलते हैं प्राइमरी कॉइल। क्या बोलते हैं उसको? प्राइमरी। तो प्राइमरी का मतलब ये है कि वो कॉइल जिसमें हम इनपुट सप्लाई देंगे, इनपुट का मतलब है जिस वोल्टेज को हमें चेंज करना है, जिस करंट को हमें चेंज करना है, वो इनपुट साइड में यहाँ पे दिया जाएगा इसको। और जो आउटपुट मिलेगा मतलब चेंज होके जो मिलेगा वो इधर दूसरी कॉइल के अक्रॉस मिलेगा और उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल। क्या बोलते हैं उसको? इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी कॉइल। जहाँ पे आपको आउटपुट मिलेगा उसको क्या बोलना है? आउटपुट मिलेगा उसको बोलना है सेकेंडरी। और जहाँ पे इनपुट दिया है उसको क्या बोलना है? उसको प्राइमरी। ठीक है, तो ये हो गया आउटपुट मिलेगा, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा? आउटपुट, और इसको हमको बोलना है सेकेंडरी।
याद रखना है, जिस कॉइल को इनपुट दिया जाएगा, जिसको इनपुट का मतलब है वो वोल्टेज जिसको चेंज करना है, ठीक है, तो उसको जिस कॉइल को दिया जाता है वो प्राइमरी कॉइल होती है और जिससे आउटपुट लिया जाएगा वो हमेशा सेकेंडरी कॉइल होगी। अगर आप इसको इनपुट दे रहे हो और इधर से आउटपुट ले रहे हो तो इसका मतलब ये प्राइमरी होगी, फिर ये सेकेंडरी होगी, ठीक है। इन दोनों कॉइल्स में नंबर ऑफ टर्न्स अलग-अलग होते हैं। सपोज करो जो ये प्राइमरी कॉइल है इसमें नंबर ऑफ टर्न्स है एन पी, और ये जो सेकेंडरी कॉइल है इसमें नंबर ऑफ टर्न, टर्न्स है एन एस, ठीक है। ये वाली जो कॉइल है प्राइमरी कॉइल, इसमें जो करंट फ्लो होगा, Alternating करंट जो इसमें फ्लो करेंगे वो है I P, और यहाँ पे जो वोल्टेज आपने सप्लाई में दे रखा है वो है ई पी, ठीक है। ये सिंबल हम यूज़ करेंगे। और जो आउटपुट साइड है वहाँ पे जो करंट आपको मिल रहा होगा उसको हम बोलेंगे I S, और जो वोल्टेज मिलेगा यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज उसको हम क्या बोलेंगे, ई एस। सिंबल समझ में आया क्या? इधर प्राइमरी साइड में सारी चीज़ें पी से रिप्रेजेंट करनी है, N P, I P, E P, और आउटपुट साइड में सारी चीज़ें एस से रिप्रेजेंट की हमने। नंबर ऑफ टर्न्स दोनों में अलग अलग हैं। नंबर, नंबर ऑफ टर्न्स कितने रखने हैं, क्या इसका रेशो रहेगा या कितने हमको रखने होते हैं, तो इसका एक तरीक मतलब एक फॉर्मूला है, उससे हम इसको डिस्कस करेंगे। देखो हमको पता है कि जब हम प्राइमरी कॉइल में एसी सप्लाई इनपुट में देंगे तो इससे क्या होगा, जो एसी सप्लाई है वो कंटिन्यूसली टाइम के साथ में चेंज होती है। तो इस साइड में जो आपने इनपुट दिया है वो कुछ इस टाइप का दिया है। अब ये जो करंट है ये क्या होगा, ये करंट और वोल्टेज क्या होगा, टाइम के साथ में चेंज होगा। इसमें कभी पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगा, कभी नेगेटिव हाफ साइकिल आएगा, और टाइम के साथ में ये कंटिन्यूसली चेंज होता रहेगा। तो ये इनपुट जब इस कॉइल को मिलेगा तो इस वेरिएबल करंट की वजह से क्या होगा, इस एसी करंट की वजह से क्या होगा, इसकी एक्सिस के अलोंग जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो भी वेरिएबल होगा, मतलब वो भी चेंज होगा टाइम के साथ में। अब वो मैग्नेटिक फील्ड इस कोर से होता हुआ इस सेकंड कॉइल जो इसके पास में रखी है इससे पास होगा, और सेकंड कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा। मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने की वजह से क्या होगा, सेकंड कॉइल के अक्रॉस एक ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, और वही आपका आउटपुट है जिसको हम ईएस बोल रहे हैं। यहाँ पे आउटपुट जो मिलेगा ना वो क्या चीज़ है, सेकंड कॉइल के मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की वजह से इसमें इंड्यूस होने वाला ईएमएफ, इसमें जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा उसी को हम क्या बोलते हैं, इंड्यूस्ड ईएमएफ को क्या बोलते हैं, ईएस बोलते हैं। ईएस का मतलब है आउटपुट जो सेकेंडरी कॉइल के अक्रॉस मिलेगा, जो आउटपुट वोल्टेज आपको मिलेगा उसको क्या नाम दिया हमने, ईएस, ठीक है। दोनों साइड में जो करंट और वोल्टेज है उनमें क्या रिलेशन है पहले वो देख लेते हैं। तो हमने देखा कि अगर ये transformer आइडियल transformer है, इसमें कोई भी पावर का लॉस नहीं हो रहा, तो जितनी इनपुट पावर इसको दी जाएगी उतनी ही आउटपुट पावर आपको मतलब सेकेंडरी कॉइल के अक्रॉस मिलेगी। जितनी इनपुट पावर देंगे उतनी ही आउटपुट पावर मिलेगी। किसके लिए, फॉर आइडियल transformer. ये याद रखना, मैं आइडियल transformer के लिए इसको लिख रहा हूँ।
तो आइडियल transformer के लिए हमने क्या देखा कि जो इनपुट पावर है वो आउटपुट पावर के बराबर है, कोई लॉस नहीं हो रहा है, ऐसा मान के चल रहे हैं अपन। इनपुट पावर का फॉर्मूला होता है वोल्टेज इनटू करंट, तो इस साइड में वोल्टेज है ईपी, करंट है आईपी, तो हम लिखेंगे ईपी इंटू आईपी। और आउटपुट साइड में वोल्टेज कितना है ईएस, करंट कितना है आईएस, तो हम लिखेंगे ईएस इंटू आईएस। और जब मैं ईएस अपॉन ईपी ये रेशियो कैलकुलेट करूंगा तो ये आएगा आईपी अपॉन आईएस। और यहाँ से हमको एक चीज़ दिखाई दे रही है कि जो ई एस और I S है ये एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इसी तरीके से ई पी और I P भी क्या है, एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। मतलब transformer में क्या होता है, वोल्टेज और करंट इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं दोनों साइड में। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल सा ये है कि इनपुट साइड में अगर वोल्टेज ज़्यादा होगा तो करंट कम होगा, और आउटपुट साइड में अगर वोल्टेज कम है तो करंट ज़्यादा होगा। मतलब एक चीज़ ज़्यादा होगी और एक चीज़ कम होगी, ठीक है। जो भी transformer आपने यूज़ किया है, जैसे सपोज करो ये स्टेप अप transformer है तो ये वोल्टेज को बढ़ाएगा तो साइमल्टेनियसली करंट क्या हो जाएगा इसके अंदर कम, एक चीज़ बढ़ेगी और दूसरी चीज़ कम होगी, दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, दोनों चीज़ें कभी भी एक साथ नहीं बढ़ेंगी। ऐसे नहीं कि वोल्टेज भी बढ़ा दिया करंट भी बढ़ा दिया, दोनों चीज़ें नहीं बढ़ेंगी क्योंकि इनपुट पावर और आउटपुट पावर बराबर होनी चाहिए फॉर आइडियल transformer. और अगर इसमें लॉस हो रहे हैं तो लॉस होंगे तो आउटपुट पावर इनपुट पावर से भी थोड़ी कम ही मिलेगी, क्योंकि कुछ लॉस की फॉर्म में एनर्जी वेस्ट हो गई एक तरह से, तो जो बाकी एनर्जी बची है उससे जो आउटपुट पावर बनेगी वो इनपुट पावर से हमेशा थोड़ी सी कम ही रहेगी। आइडियल transformer के लिए ऐसा लिख सकते हो। तो ये वाली जो चीज़ हमने लिखी है ये सिर्फ आपको ये समझाने के लिए लिखा है मैंने कि वोल्टेज और करंट हमेशा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होंगे, वोल्टेज बढ़ाएगा अगर transformer तो करंट को कम करेगा, ठीक है। बाकी ये न्यूमेरिकल्स में यूज़ नहीं करेंगे इसको। क्यों नहीं करेंगे न्यूमेरिकल्स में यूज? क्योंकि ये किसके लिए है, आइडियल transformer के लिए। और ये आइडियल transformer सिर्फ, अ, मतलब पढ़ने के लिए ही होता है, बाकी प्रैक्टिकली होता नहीं है। प्रैक्टिकली जो transformer है उसमें लॉस भी होंगे, सारी चीज़ें होंगी, इसलिए न्यूमेरिकल्स में आपको ये फॉर्मूला यूज़ नहीं करना। अगर बोलते हाँ कि ये एक आइडियल transformer है तब आप इसको अप्लाई करो, अदरवाइज इसको अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। एक और फॉर्मूला देखो, हमको पता है कि जब हम किसी भी कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हैं तो उसमें एक ईएमएफ प्रोड्यूस होता है जिसका फॉर्मूला होता है E equals to minus N D phi upon D T. Phi का मतलब है मैग्नेटिक फ्लक्स। अगर टाइम के साथ में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो उस कॉइल के अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, है ना। E equals to minus N D phi by D T, ये इसका फॉर्मूला है। एन का मतलब है नंबर ऑफ टर्न्स। अगर मैं इनपुट साइड में इसको अप्लाई करूँ तो मैं लिखूंगा E P equals to N P D phi by D T, और आउटपुट साइड में अगर मैं इसको अप्लाई करूँ फॉर्मूले को तो मैं क्या लिखूंगा, ई एस माइनस में लगा देते हैं यहाँ पे, E S equals to minus N S D phi upon D T. समझ में आया? अब प्राइमरी कॉइल जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी, मतलब इसमें जो करंट फ्लो होगा इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वही सेकेंडरी कॉइल से पास होगा। चलो इसको ड्रॉ करके देखते हैं। मान लो कि ये इसमें करंट फ्लो हो रहा है, ये जो प्राइमरी कॉइल है इसमें करंट फ्लो हो रहा है और इस करंट की वजह से क्या होगा, एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे पता करते हैं? राइट हैंड थंब रूल लगाते हैं। जिस डायरेक्शन में करंट जा रहा है उस डायरेक्शन में राइट हैंड फिंगर्स को घुमाओ, ठीक है, इस तरीके से। तो थंब डाउनवर्ड जा रहा है, इसका मतलब इस कॉइल की एक्सिस के अलोंग या इस सोलेनॉइड की एक्सिस के अलोंग जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, और वो इस कोर से होता हुआ किससे पास होगा? इस सेकेंड कॉइल से पास होगा। समझ में आया कि इधर से होता हुआ इधर, मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे क्लोज लूप बनाती है। तो इस तरीके से आप इसको ड्रॉ कर सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ और इस कोर के सहारे होता हुआ इस सेकंड कॉइल से पास हो रहा है। कोर का काम यही होता है वैसे कि जो primary coil magnetic field produce करे उसको कंप्लीटली सेकेंडरी कॉइल से वो लिंक कर पाए। ऐसा नहीं कि वो जितना मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे प्राइमरी कॉइल के अक्रॉस प्रोड्यूस हो रहा है वो सेकेंडरी कॉइल को मिल ही नहीं पा रहा है, तब म्यूचुअल इंडक्शन वाली फिनोमेना होगी नहीं और आउटपुट मिलेगा नहीं आपको। तो इसके लिए हम कोर को यूज़ करेंगे। कोर क्या एक सॉफ्ट आयरन की बनी हुई स्ट्रक्चर होती है, और ये क्या होती है, इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से मैग्नेटाइज होती है, और मैग्नेटाइज होने की वजह से ये जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, अब क्योंकि कोर ही मैग्नेटाइज होगी तो वो मैग्नेटिक फील्ड इससे भी पास होगा फिर, क्योंकि इसी के ऊपर आपने इसको लपेटा हुआ है, तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये सेकेंडरी कॉइल से पास हो पाता है इस, तर, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो दोनों फॉर्मूले हमने लिखे हैं, है ना, एक तो प्राइमरी कॉइल के लिए लिखा है कि उसमें कितना ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, और सेकेंडरी कॉइल के लिए लिखा है कि उसमें कितना ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। अगर दोनों का रेशियो अपन लेते हैं, है ना, दोनों का अगर अपन रेशियो लेते हैं तो इसको क्या लिखेंगे, E S upon E P equals to, देखो N S upon N P, और बाकी चीज़ें यहाँ पे कैंसिल हो जाएंगी। यहाँ पे D phi by D T दोनों कॉइल्स के लिए सेम होगा। क्या रीज़न है इसका? क्योंकि प्राइमरी कॉइल जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी वही मैग्नेटिक फील्ड सेकेंडरी कॉइल से पास होगा, और दोनों कॉइल्स का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है, दोनों का साइज सेम होता है, मतलब इसके जो टर्न्स होते हैं ना उनका साइज सेम होगा। नंबर ऑफ टर्न्स तो अलग अलग होंगे, एक में जैसे पचास है, एक में दस होंगे, लेकिन हर एक लूप का जो साइज होगा वो सेम होगा। अब मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला होता है phi equals to B dot A. अब मैग्नेटिक फील्ड दोनों कॉइल से सेम ही पास हो रहा है, क्रॉस सेक्शनल एरिया दोनों कॉइल्स का सेम है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगा, दोनों कॉइल्स का सेम रहेगा। और जैसे प्राइमरी कॉइल वाली साइड में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, वही मैग्नेटिक फील्ड आगे जाके सेकेंडरी कॉइल से पास हो रहा है, तो जैसे प्राइमरी कॉइल वाली साइड में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा वैसे ही सेकेंडरी कॉइल वाली साइड में भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, सेम ही होगा ना। मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की रेट दोनों साइड में बराबर होगी। तो ये D phi by D T दोनों साइड में, चाहे इनपुट साइड हो या आउटपुट साइड हो, दोनों साइड में क्या मिलेगा, इक्वल मिलेगा। और इक्वल मिलने से क्या होगा, वो रेशियो में कैंसिल होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि E S upon E P किसके बराबर है, N S upon N P, यानी कि वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स। देखो ई एस और एन एस क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब इसका मतलब ये है कि जिस साइड में हमें ज़्यादा वोल्टेज चाहिए होता है उस साइड में नंबर ऑफ टर्न ज़्यादा रखे जाते हैं। भाई सिंपल सा लॉजिक है, अगर एक सिंगल टर्न की बात करूँ, एक सिंगल टर्न में कितना ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, तो एन की वैल्यू वन पुट कर दो, ई कितना आएगा, D phi by D T. एक सिंगल टर्न में कितना ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ, D phi by D T. अगर मैं आउटपुट साइड में पचास टर्न्स यूज करता हूँ, मान लो एक टर्न में एक वोल्ट का ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है ना, एक, एक टर्न के अंदर जो E equals to minus D phi by D T आप सॉल्व करोगे ना तो ये वन वोल्ट आ रहा है सपोज करो, तो पचास टर्न होंगे तो कितना होगा, पचास वोल्ट होगा। सौ टर्न कर देंगे तो सौ, सौ वोल्ट होगा। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स आप आउटपुट साइड में रखोगे उतना ही ज़्यादा वोल्टेज मिलता जाएगा, लेकिन साइमल्टेनियसली क्या चीज़ होगी, करंट उतना ही ड्रॉप होता जाएगा, क्योंकि करंट और वोल्टेज क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। आप वोल्टेज तो बढ़ा रहे हो लेकिन साथ साथ क्या होता जाएगा, करंट कम होता जाएगा। जैसे सपोज करो आपने वोल्टेज को टेन टाइम्स बढ़ाया तो आपने टेन टाइम्स ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स रख लिए इस साइड में, क्योंकि जो नंबर ऑफ टर्न्स का रेशियो है, है ना, वही वोल्टेज का रेशियो होगा। जो नंबर ऑफ टर्न्स का रेशियो है देखो वही वोल्टेज का रेशियो है, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स। इसका मतलब ये है कि अगर इधर हंड्रेड वोल्ट दिया और आपको इधर वन थाउजेंड वोल्ट चाहिए, टेन टाइम्स ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, तो क्या करना होगा, आपको इधर टेन टाइम्स ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स रखने होंगे। जैसे इधर अगर फिफ्टी टर्न्स है तो इधर कितने होंगे, फाइव हंड्रेड, इधर फाइव टर्न्स है तो इधर टेन टाइम्स ज़्यादा फिफ्टी, मतलब जितने भी हैं, मतलब इधर जितने होंगे उससे टेन टाइम्स ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स रखने हैं अगर आपको वोल्टेज को टेन टाइम्स बढ़ाना है। सिंपल सा लॉजिक ही है, ठीक है। लेकिन अगर वोल्टेज को आपने टेन टाइम्स बढ़ा लिया तो करंट क्या होगा, टेन टाइम्स कम होगा, ठीक है। आइडियल transformer के लिए बात हो रही है कि अगर आपने वोल्टेज को टेन टाइम्स बढ़ाया तो करंट क्या होगा, टेन टाइम्स कम होगा। और प्रैक्टिकली क्या होगा, थोड़ा और भी कम होता है क्योंकि लॉसेज वगैरह भी तो होते हैं, इस वजह से थोड़ा सा और कम हो जाएगा। बाकी आप ये मान के चलो कि वोल्टेज बढ़ेगा तो साइमल्टेनियसली करंट कम होगा। तो ये अपने पास में रिलेशन आ गया। रिलेशन याद रखना है, ये जो एक, एक साथ में इसको लिख देता हूँ, E S upon E P equal to N S upon N P equal to I P upon I S. इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशो। क्या बोलते हैं इसको, ट्रांसफॉर्मेशन रेशो। जो transformer के लिए एक स्टैंडर्ड वैल्यू होती है कि ये जो transformer है इसका ट्रांसफॉर्मेशन रेशो क्या है, मतलब ये किस रेशो में वोल्टेज या करंट को कम या ज़्यादा करता है, उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन रेशो। क्या बोलेंगे इसको, ट्रांसफॉर्मेशन रेशो, ठीक है, ये याद रखना इसका नाम है। अच्छा, एक और चीज़ हम transformer के लिए कैलकुलेट करते हैं जिसको हम बोलते हैं इफिशियंसी ऑफ द transformer. क्या बोलते हैं उसको, इफिशियंसी। नाम सुना है क्या, क्या होता है एफिशिएंसी? ईटा के सिंबल से इसको रिप्रेजेंट करते हैं हमेशा। एफिशिएंसी का मतलब होता है output power upon input power into hundred. ये परसेंटेज में वैल्यू आएगी। जैसे मैंने बोला कि एक transformer है वो कितना परसेंट इफिशियंट है, मतलब जो उसको इनपुट दिया जाएगा उसको कितना इफिशियंटली वो आउटपुट में कन्वर्ट कर पाएगा, उसको हम क्या बोलते हैं, एफिशिएंसी ऑफ द transformer. और एफिशिएंसी कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, आउटपुट पावर को इनपुट पावर से डिवाइड कर दो, इंटू हंड्रेड कर दो, तो इससे क्या आएगा, एफिशिएंसी ऑफ द transformer आ जाएगी। अब मान लो कि आइडियल transformer है सपोज करो, तो उसके लिए हमने क्या देखा कि आउटपुट पावर इनपुट पावर बराबर होती है, तो अगर ये इक्वल पुट करोगे तो ये रेशियो क्या आएगा वन, तो एफिशिएंसी कितनी होगी हंड्रेड परसेंट। प्रैक्टिकली नहीं होगा लेकिन ऐसा आउटपुट पावर हमेशा थोड़ी सी कम रहेगी, कम रहेगी तो जैसे मान लो हंड्रेड वाट पावर इसको दी सप्लाई में, आउटपुट आपको मिला नाइन्टी वाट, तो ninety upon hundred into hundred करोगे तो सॉल्व करोगे तो क्या आएगा नाइन्टी परसेंट आएगा। इसका मतलब जो transformer है वो नाइन्टी परसेंट इफिशियंट है, टेन परसेंट वो लॉस करेगा, नाइन्टी परसेंट इलेक्ट्रिकल पावर को इफिशियंटली सेकेंडरी कॉइल की तरफ ट्रांसफर कर देगा वो। समझ में आई? देखो मेन मेन क्या क्या चीज़ें थी, मैं आपको दो मिनट में वापस रिवाइज करवाता हूँ। transformer एक ऐसा डिवाइस है जो कि Alternating वोल्टेज या करंट को कम या ज़्यादा करने के लिए यूज़ करेंगे। इसका प्रिंसिपल होगा म्यूचुअल इंडक्शन। इसमें स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो इसमें दो तीन मेन चीज़ें हैं। जैसे एक तो ये सॉफ्ट आयरन की बनी हुई कोर होगी, ये किसकी बनी होती है, सॉफ्ट आयरन की, जिसको प्लेटेड बनाया जाता है। और इसके ऊपर दो वाइंडिंग्स होती हैं, जिसमें एक होती है प्राइमरी वाइंडिंग, एक होती है सेकेंडरी वाइंडिंग। प्राइमरी वाइंडिंग में हमेशा इनपुट दिया जाता है और सेकेंडरी वाइंडिंग में हमेशा आउटपुट लिया जाता है। इसमें अगर आपको पूछा जाए कि ये अगर स्टेप अप transformer है तो इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कौन सी साइड में ज़्यादा होंगे, तो स्टेप अप transformer का काम होता है वोल्टेज को बढ़ाना। तो अगर ये वोल्टेज को बढ़ाएगा तो मतलब इधर आपको ज़्यादा वोल्टेज मिलना चाहिए, ज़्यादा वोल्टेज के लिए नंबर ऑफ टर्न्स भी इधर क्या होनी चाहिए, ज़्यादा। और एक चीज़ और याद रखो कि स्टेप अप transformer अगर वोल्टेज को बढ़ाएगा तो करंट को कम करेगा। इसी तरीके से दूसरा जो transformer होता है वो है स्टेप डाउन transformer, जो वोल्टेज को डाउन करने के लिए, कम करने के लिए यूज़ करते हैं। अगर वो वोल्टेज को कम करेगा तो करंट को क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा, है ना। तो वोल्टेज को कम करने के लिए या करंट को इंक्रीज करने के लिए जो transformer यूज़ करेंगे वो होगा स्टेप डाउन। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है इसके अंदर, कई बार पूछ लेते हैं कि इन दोनों वाइंडिंग्स में से कौन सी वाइंडिंग की थिकनेस, कौन से वायर की थिकनेस ज़्यादा होगी। अब ये कैसे पता चलेगा कि थिकनेस कौन से की ज़्यादा होगी? तो वायर की जो थिकनेस होती है ना, जब किसी भी वायर में करंट फ्लो करते हैं तो उसकी जो थिकनेस है वो इस चीज़ पे डिपेंड करती है कि उसमें हमें कितना करंट फ्लो करना है। अगर हम उस वायर में ज़्यादा करंट फ्लो करना चाहते हैं तो उसकी थिकनेस ज़्यादा लेनी पड़ेगी। वोल्टेज से खतरा नहीं होता वायर को, किससे खतरा है? करंट से खतरा है। क्योंकि जब करंट पास होगा किसी भी वायर से तो वायर गर्म होगा और गर्म होने से क्या होगा, मतलब वो पिघल सकता है, पिघल के टूट सकता है वायर। तो हीट की फॉर्म में जो एनर्जी का लॉस है वो भी होगा, साथ में वो हीट से क्या होगा, गर्म होकर टूट सकता है। तो जब भी वायरिंग की जाती है, चाहे कोई भी केबल हो, कोई भी आप वायर अगर डालते हो अपनी फिटिंग के अंदर, या कोई भी इलेक्ट्रिकल अगर सप्लाई देनी होती है किसी इंस्ट्रूमेंट को, तो ये देखा जाता है कि उसमें कितना वायर में करंट फ्लो होना है, उसके अकॉर्डिंग थिकनेस डिसाइड होगी। तो अगर मैं सपोज करूँ, मैं बोलूँ भाई स्टेप डाउन transformer यूज़ कर रहा हूँ, कौन सा transformer यूज़ कर रहा हूँ, स्टेप डाउन। तो बताओ कौन सी वाइंडिंग की थिकनेस आपको, कौन से वायर की थिकनेस आपको ज़्यादा रखनी पड़ेगी। मैंने बोला स्टेप डाउन transformer, बताओ अगर स्टेप डाउन transformer है तो वोल्टेज को क्या करेगा, कम करेगा, वोल्टेज को कम करेगा लेकिन साइमल्टेनियसली करंट को इंक्रीज करेगा। मतलब आउटपुट साइड में कम वोल्टेज ज़्यादा करंट मिलेगा, और ज़्यादा करंट मिलेगा तो इधर वाइंडिंग के वायर की थिकनेस क्या रखनी पड़ेगी, ज़्यादा रखनी पड़ेगी। तो ये भी एक वन मार्क्स वाला क्वेश्चन आता है कई बार कि कौन से वायर की थिकनेस ज़्यादा होती है, प्राइमरी की या सेकेंडरी की। तो जिधर करंट ज़्यादा होगा, करंट को देखना है, जिस साइड में करंट ज़्यादा होगा उस साइड में आपको वाइंडिंग की जो, जो वायर यूज़ कर रहे हो वाइंडिंग के लिए, उसकी थिकनेस आपको ज़्यादा रखनी चाहिए। ठीक है, समझ में आया कि बिल्कुल आसान सा टॉपिक था।